अस्सलाम वालेकुम बच्चों, how are you? I hope you are fine. I am your class teacher ma'am Nadia from Oasis Public School. Today's subject is math. You have already done chapter number 2 addition. Now we start chapter number 3. Page number 41 subtraction. Question number one start करवाने से पहले मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से subtraction का तरीका बताती हूँ। Subtraction subtraction mean take away और माइनस। यहाँ हमारे पास है थ्री माइनस टू, मीन्स हमने थ्री में से किसको माइनस करना है? टू को। ये हमारे पास बॉल्स हैं, काउंट करें कितने बॉल्स हैं, वन टू थ्री, और हमने इनमें से कितने बॉल्स को माइनस करना है? टू को। वन टू थ्री में से हमने टू बॉल्स को माइनस किया तो कितने बचे बॉल्स हमारे पास? One. Three minus two is equal to one. That is the answer. I hope you understand this. Now we start question number one. Do you remember how to subtract with big numbers? Start with ones, then subtract the tens. आपको याद रखना है कि आपने कैसे बड़े नंबर से इसको सब्ट्रैक्ट करना है और सबसे पहले आपने स्टार्ट किससे लेना है? वन से, then subtract करना है आपने टेंस को। पार्ट ए आपके पास सॉल्व है, अब हम करेंगे part two. Question number two solve करेंगे हम बोर्ड पे। टू डिजिट्स नंबर को हमने सब्ट्रैक्ट करना है। जीरो में जीरो की क्या वैल्यूज हैं? नाइन, थ्री, टेंस में क्या वैल्यू है? सिक्स और टू, नाइन। सबसे पहले हमने नाइन में से किसको सब्ट्रैक्ट करना है? थ्री को। नाइन। इन सर्कल को काउंट करते हैं और देखते हैं कि ये कितने सर्कल्स हैं। One two three four five six seven eight nine. कितने सर्कल्स हैं हमारे पास? नाइन। इसमें से हमने कितने सर्कल्स को माइनस करना है? थ्री को। तो हम इसमें से one two three, three circles को हम माइनस कर देते हैं। अब हम देखते हैं हमारे पास जो बाकी सर्कल्स रह गए हैं वो कितने हैं। One two three four five six. हमारे पास बाकी कितने सर्कल्स रह गए? सिक्स। और सिक्स हमारा आंसर। नेक्स्ट देखें, टेंस में क्या वैल्यू है? सिक्स ओवर टू। इसको काउंट करें, ये कितने सर्कल्स हैं? One two three four five six. कितने सर्कल्स हैं? सिक्स। और हमने कितने को माइनस करना है? टू को। वन टू। सिक्स में से टू को हमने माइनस किया, बाकी देखिए कितने रह गए? One two three four. यहां लिखें four, and that is the answer. मैंने यहां सॉल्व किया, अब आपने इसको अपनी बुक्स पे सॉल्व करना है। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सी की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सी देखें। वन से हमारे पास फोर ओवर वन, टेंस में हमारे पास क्या है? Five over four. Four over one में हमने फोर में से किसको माइनस करना है? वन को। हमारे पास ये कितने बैलून्स हैं काउंट करें। वन टू थ्री फोर। कितने बैलून्स हैं? फोर। कितने बैलून्स को हमने माइनस करना है? वन को। काउंट करें कितने बैलून्स रह गए हमारे पास? वन टू थ्री। इसके नीचे लिखे आंसर थ्री। नेक्स्ट देखें, टेंस में वो क्या कह रही है? फाइव में से माइनस करना है फोर को। अब हम अपने बैलून्स काउंट करेंगे कि हमारे बैलून्स कितने हैं। One two three four five. हमारे पास कितने बैलून्स हैं? फाइव। फाइव में से हमने किसको माइनस करना है? फोर को। One two three four. Five में से हमने फोर बैलून्स को निकाल दिया। पीछे हमारे पास कितने बैलून्स रह गए? One. That is the answer. अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट की तरफ। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर डी। इसमें जीरो क्या है, वंस क्या है, सेवन, फाइव। टेंस क्या है, सेवन ओवर टू। सबसे पहले हमने सेवन में से माइनस करना है फाइव को। काउंट करें ये कितने ट्राई एंगल्स हैं? One two three four five six seven. कितने ट्राई एंगल्स हैं? सेवन। इसमें से हमने कितने को माइनस करना है? फाइव को। One two three four फाइव। सेवन में से हमने फाइव को माइनस किया तो हमारे पास कितने ट्रायंगल्स बचे? वन, टू। इसके नीचे आंसर लिखें टू। नेक्स्ट है हमारे पास सेवन और इसमें से हमने माइनस करना है टू को। काउंट करें कितने ट्रायंगल्स हैं? One, two, three, four, five, six, seven. ये भी सेवन है। इसमें से हमने कितने को माइनस करना था? टू को। वन, टू। सेवन में से हमने टू को माइनस किया तो देखें कितने ट्रायंगल्स रह गए। One, two, three, four, five. That is the answer fifty two. I hope यहाँ तक बच्चों आपको समझ आ गया होगा। अब हम आते हैं अपने पार्ट ई की तरफ, जिसमें वन हमारे पास क्या है? फाइव ओवर थ्री, टेंस क्या है? Four over three. Five में से हमने थ्री को माइनस किया तो हमारे पास क्या आंसर आया? टू। और फोर में से हमने थ्री को माइनस किया तो हमारे पास क्या आंसर आया? One. Very good. Part F देखें, वन से हमारे पास एट ओवर सिक्स, टेन से हमारे पास नाइन ओवर सेवन। एट में से आपने सिक्स को माइनस किया तो आपके पास क्या आंसर आया? टू। Very good. नाइन में से आपने सेवन को माइनस किया तो आपके पास क्या आया? टू। नेक्स्ट पार्ट जी देखें, वंस क्या है हमारे पास? सेवन ओवर जीरो, टेंस क्या है हमारे पास? Six over three. आपको पता है बच्चों सेवन में से कभी जीरो माइनस हो सकता है? नो। सपोज आप सबसे पहले सेवन लाइंस लगाएं, इसमें से आप जीरो कैसे माइनस कर सकते हैं? जीरो तो कोई वैल्यू ही नहीं है, तो आप क्या करेंगे? सेवन को ऐसे ही नीचे लिख देंगे। नेक्स्ट है सिक्स माइनस थ्री, सिक्स में से थ्री माइनस करें, आपके पास आंसर आएगा three. Next part H, one से आपके पास एट ओवर सिक्स, एट में से सिक्स माइनस किया आपके पास आया टू, फोर में से फोर किया, आपके पास फोर पेंसिल्स हैं, आपने वो फोर की फोर पेंसिल अपनी सिस्टर को दे दी, आपके पास कितनी बची? ज़ीरो। I hope आपको आज का क्वेश्चन नंबर वन समझ आ गया है। क्वेश्चन नंबर टू आप स्किप कर देंगे। Subtraction of three digit number.
पहले हमने किया subtraction of two digit number, अब हम करेंगे three digit number. These sums are easy but remember, ये सम्स बहुत ही आसान है आपके लिए, लेकिन याद रखें सबसे पहले हमने किसको सब्ट्रैक्ट करना है, वंस को, नेक्स्ट करना है टेंस को और लास्ट में करना है हंड्रेड को। पहले हमने किए थे टू डिजिट जिसमें सिर्फ था टेंस और वंस, लेकिन अब इसमें है हंड्रेड, टेन, वंस। स्टार्ट लेंगे वन से। ये हमारे पास है सिक्स, सिक्स में से फोर माइनस किया तो हमारे पास क्या आया, टू। वेरी गुड। नेक्स्ट है सेवन, सेवन में से थ्री माइनस किया तो हमारे पास क्या आंसर आया, फोर। नेक्स्ट है सेवन, सेवन के नीचे हमारे पास कोई डिजिट नहीं है तो हम क्या करेंगे, सेवन को ऐसे ही नीचे लिखेंगे। नेक्स्ट देखें पार्ट नंबर सी, वन से फोर ओवर वन, फोर में से वन को माइनस करेंगे, फोर में से वन को माइनस किया क्या आंसर आया, थ्री। टेन से एट ओवर सेवन, एट में से सेवन को माइनस करेंगे क्या आंसर आया, वन। हंड्रेड है हमारे पास फाइव, फाइव के नीचे हमारे पास कोई डिजिट नहीं है तो हम क्या करेंगे, फाइव को ऐसे ही एज it is नीचे लिख लेंगे। Next part number D, ones क्या है हमारे पास, फाइव ओवर फोर, फाइव में से फोर को माइनस किया वन आया। टेन है नाइन ओवर सेवन, नाइन में से सेवन को माइनस किया हमारे पास आंसर आया टू। हंड्रेड है हमारे पास थ्री और थ्री एज इट इज ऐसे ही नीचे आ जाएगा। ओके बच्चों, नेक्स्ट देखें part E, ones eight over six, eight में से सिक्स माइनस किए टू, गुड। टेन है सिक्स ओवर फाइव, सिक्स में से फाइव माइनस किए वन और हंड्रेड क्या है सिक्स, सिक्स ऐसे ही नीचे लिख देंगे। पार्ट एफ देखें, वन से एट ओवर सेवन, एट में से सेवन माइनस किया वन, टेंस क्या है थ्री ओवर टू, थ्री में से टू माइनस किया क्या आया, very good one. Hundred, hundred क्या है हमारे पास, अब ये डबल वैल्यू आ गई है। पहले हमारे पास क्या थी, सिंगल वैल्यू थी और हम उसको वैसे ही नीचे लिख रहे थे, लेकिन अब क्या है, हंड्रेड की डबल वैल्यू है तो हम इसको क्या करेंगे, फोर में से वन को माइनस करेंगे, क्या आंसर आएगा, थ्री।
Very good. Part G देखें, वंस नाइन ओवर फोर, क्या आंसर आता है? Five. Tens nine over one, nine में से वन माइनस किया तो एट। Very good. हंड्रेड क्या है हमारे पास? टू ओवर टू, टू में से टू गए। मैंने जैसे कि टू डिजिट में आपको क्या बताया था, आपके पास अगर टू पेंसिल्स हैं और आपने वो टू की टू पेंसिल किसी को दे दी तो आपके पास कितनी बची? ज़ीरो। वंस क्या है? एट ओवर थ्री, एट में से थ्री माइनस करें क्या आंसर आता है? फाइव। टेंस क्या है? सेवन ओवर वन, सेवन में से वन माइनस किया सिक्स, एट में से फोर माइनस किया फोर। ओके बच्चों, पार्ट एच तक हमने सॉल्व कर लिया। पार्ट आई से लेकर पी तक आपका होमवर्क है, ये आपने खुद से सॉल्व करना है और ये सेम इसी मेथड से होगा जैसे कि मैंने आपको ऊपर करवाए हैं। थैंक यू स्टूडेंट्स, खुदा हाफिज़, स्टे होम, स्टे सेफ।